वेल गाईज तो फाइनली C.E.M.L.L. रस्लिंग का 91 अनवर्सरी सो ओभर हो चुका है और आज यहाँ पर दुनिया की सबसे पुरानी कमपनी C.E.M.L.L. के 91 अनवर्सरी सो के मेन इवेंट के वोपर A.E. डिब्यू के लिजेंडरी सूपरेश्टर क्रिस जिर्को 20 सालों के बाद C.E.M.L.L. में उनका पहला मेश रसल करते गए जहाँ पर जिर्को आज अरीना मेसको में मेन इवेंट के वोपर लूचा लिबरेल लिजेंड मिश्टिको को फेस करते गए और इन दोनों का मेश नॉर्मल सिंगल मेश ना होके बलके C.E.M.L.L. का ट्रेडिसनल टू आउट अफ्री फॉल मेश होता ही बल पहले फॉल के अंदर जिर्को यहाँ पर इस मेश में पूरी तरह से कंट्रोल में होते गए और मेश के उपनिंग की कुशी मिल्टो के बाद जिर्को यहाँ पर वाल्स आफ जिर्को लगाते गए जिससे कि वो पहले फॉल को नीट अंड किलियर जीट जाते गए बड़ इसके बाद राउंड टो के अंदर हमें यहाँ पर मिश्टिको जिर्को को टेक ओवर करती हुई दिखाई जते गए जहाँ पर मिश्टिको उनका सिगनेचर मून सॉल्ट हिट करते हुए मिडल ड्रोप से ड्रॉप टिक लगाते गए और इसके बाद मिश्टिको के फ्रॉग स्प्लैस के साथ वो यहाँ पर जिर्को को पिन करके दूसरे फॉल को जीट जाते गए जिसके बाद की फाइनल फॉल की अंदर आज यहाँ पर जिर्को और मिश्टिको एक दूसरे को बैक टू बैक रोल अप करते गए और जिर्को एक बर फिर से वाल्स अफ जिर्को लगाने की कोसिस करते गए बड़ गाईज मिश्टिको यहाँ पर जिर्को के उपर स्प्रिंग बोट डाइब लगाते गए और इसके बाद यहाँ पर फाइनली मिष्टिको जरिको के ऊपर आज यहाँ पर आम बार सम्मिशन लगा कर इस मैंच को सम्मिशन से जीड जाते गए बड मैंच के ऊबर होने के बाद बिग बिल मिष्टिको के ऊपर अटैक करते गए जिसके बाद कि एल डिब्यू सूपरेश्टार औरंज केशडी अरीना की अंदर आकर आज यहां पर मिश्टिकों को जर्कों और बिग बिल से सेप करते हैं